दियर फ्रेंट स्वागत है आपका हमारे चैनल पर दोस्तों ये मेरे पास में एक्सलih100 की के स्टार्ट है इसमें करंट नहीं आ रहा है गाड़ी में करंट की प्रोबल्म है तो मैं बताने वाला हूँ किसमें करंट किस तरीके से आपको चेक करना है अगर करंट की प्रोबलम जाए इसमें और चाबीस की ओन है गाड़ी की चाबी वाला सुचिस का खराब है बिल्कुल ओन ही रहता है वह आप देख सकते हो चाबी ओन है इसकी तो अब इसमें करंट किस तरीके से हमने चैक करना है वो चीज में बताने वाला हूँ आपको तो दोस्तों इसमें क्या है कि इसमें करंट नहीं आ रहा है देख सकते हो आप अब इसमें चैक की बात है कि चैक कैसे करना है इसमें एक औरेंज कलर की वायर है जो हमारी लैटिंग सिस्टम का करंट बनाता है उसमें आपको अपना मल्टी मिटर का वायर गुसाना है और अपन इसके अर्थ में लगानी है और किक मार के देखना है तो यह देखे लिए यानि कि इसमें करंट आ रहा है वैसे अगर तार बोड़ी पे टच करोगे तो नहीं दिखाएगा उसके बाद आपको पिक अप कोईल का चेक करना है पिक अप कोईल की हमारी वैलू रिजिस्टेंस जहां हमारा बजर बोलता है वहाँ पे आपको मल्टी मिटर में जहां पे हमारा बजर बोलता है वहाँ आपको अपना मल्टी मिटर सेट करना है और उसके बाद आपको एक एक तार इधर और उधर लगानी है इसमें तब ये अपनी value दिखाएगी अगर short होगी तो ये बजने लगेगा इसमें बजर और short नहीं होगी तो ये अपनी value दिखाएगी तो ये देख सकते हो आप 138 value दिखा रही है multimeter के अंदर तो यानि कि ये हमारी ठीक है अगर ये short होती तो यहां पर हमारा बजर बजने लगता तो बहुत ही simple तरीका है और अब मैं आपको दिखाता हूँ इसमें नए वाली क्वैल इस्टॉल करके जो हमारी एक्सल अंडर किक वाली की नए क्वैल है उसको लगा के दिखाता हूँ ये मैंने लगाया इसको और मैं फिर उसके बाद आपको करण्ट दिखाता हूँ बहुत ही आसान तरीका है इसका करण्ट चेक करने का आपकी साथ अगर इस तरह की समस्या हो जाए तो बहुत ही आसानी से आप चेक कर सकते हो सभी वायर मैंने लगा लिए और अब आप देख सकते हो तो ये करण्ट इसमें आ चुका है गाड़ी के इंदर तो इस तरीके से अपनी गाड़ी का आप पर अपर अब कर शेक कर सकते हो वरना इसमें जैसे वायल लगा के ऐसे चेक कर लेते हूं उसमें नहीं बताएगा तो ठीक है दोस्तों थैंक्यू वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक सेर जरूर करना कमेंट में जरूर बताना